यह लैपर्ट फेस वल्चर इस गिद का वजन करीब 10 किलो होता है और इसके पंखों का फैलाओ करीब 3 मीटर तक होता है लैपर्ट फेस वल्चर की चोच और नैक सबी गिदों में सबसे ज़्यादा मजबूत होती है जिस कारण इन्हें कारकस का किंग भिगा जाता है क्योंकि यह अपनी मजबूत चोच और नैक से कारकस की हारड और ठीक स्कीन को चीर देते हैं जिससे बाकी के कमजोर वल्चर अंदर जाकर अपना पेट बर सके लेपड फेस वल्चर अफ्रीका में सबसे बड़े वल्चर है और आप कारकस पर इन्हें दूर से पैचान सकते हों क्योंकि एक तो इनका साइज इतना बड़ा होता है और आपको इनका फेस भी सबसे अलग दिखेगा सड़े वे मास्क को खाने की वज़े से इन वल्चर की रेपूटेशन दुनिया बर में बेहत खराब है लेकिन ये हमारे इन्वार्मेंट और बाकी के जानूरों के लिए बेहत जरूरी है क्योंकि सड़े गले कारकस में से रैबिज जैसे बहुत से गातक वाइरस और बैक्टिरिया फैलने लग जाते हैं आज अपसोस की बात एक समय पर पूरी दुनिया के आस्मान पर मंडराने वाले वल्चर आज केवल 20,000 बचे है